नमस्कार दोस्तों भारत एक सोच देख रहे हैं दोस्तों कॉंग्रेस ने उत्तर प्रदेश में अभी तक 17 सीटों पर अपने प्रत्याशों का एलान नहीं किया है लेकिन एक सीट ऐसी है जहाँ पर प्रत्याशी तै हो गया है और वो सीट है अमरोहा लोकसभा सीट अम्रोहा सीट पिछली बार BSP ने जीती थी कुमर दानिश अली चुनाव जीते थे बहुजन समाज पार्टी के टिकेट पर लेकिन BSP ने उन्हें पार्टी से निकाल दिया था उधर अब दानिश अली ने एक्सपर सोनिया गांधी के साथ एक तस्वीर पोस्ट की है जी हाँ दोस्तों उस तस्वीर के साथ उन्होंने क्या लिखा है वो भी हम आपको बताने जा रहे हैं दानिश अली ने लिखा है कि सुनिया गांधी जी से मिलकर अम्रोहा से अपने दूसरे चुनाव के लिए आशिरवाद लिया ये बात उनकी तरफ से कही गई है यानि दानिश अली ने अम्रोहा से कॉंग्रिस सा सपा गडबंधन से अपनी दावेदारी को पक्का कर दिया है और बता दिया है सोशल साइट पर कि वो अम्रोहा से चुनाव लड़ने जा रहे हैं वो भी इंडिया गडबंधन के साथ दोस्तों ये वही दानिश वली हैं जिनको सदन में बीजेपी के सांसद रमेश बिदूरी ने अब शब्द कहे थे इसके बाद राहूल गांधी इन से मिलने पहुचे थे और कई नेताओं ने मुलाकात भी की थी राहूल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा जब अमरोहा पहुची तब दानिश वली कॉंग्रेस में शामिल हो गये थे 2019 के चुनाओं में अमरोहा में दानिश वली को करीब 6 लाक वोट मिले थे और बीजेपी के कवर सिंग तवर की हार हुई थी इस चुनाओं में कॉंग्रेस के सचिन चौधरी को सिर्फ 12,000 वोट मिले थे दोस्तों 2024 के चुनाओं में बीजेपी ने अमरोहा से कवर सिंग तवर और बीएस पी ने डॉक्टर मुजाहिद हुसैन को टिकेट दिया बात अगर अमरोहा के समीकरण की करें तो अमरोहा में दलित वोटर्स की अच्छी खासी तादाद है जबकि सीट पर मुस्लिम आबादी खरीब 20 फीसिदी के असपास है जाट, गुरजर, सैनी, जातियों का भी यहाँ पर असर देखने को मिलता है हलाकि दो मुस्लिम प्रत्याशी अगर लड़ते हैं तो बीजेपी इसका फायदा उठाने की कोशिश भी करेगी बीएसपी के सेटिंग सांसद रितेश पांडे बीएसपी छोड़ बीजेपी में चले गए हैं जिने बीजेपी ने अम्बेटकर नगर से टिकेट दे दिया है और अब दानिशवली भी कॉंग्रेस से टिकेट पाने का एलान कर चुके हैं महीं चर्चा मलूक नागर को लेकर भी है कि वो भी इंडिया के निताओं के टच में हैं इसलिए मायवती इस बार नैने प्रत्याश्यों का एलान कर रही हैं बहुत शुक्रिया दोस्तों